Good morning students, I am Manoj Kumar from Engineers Academy और आज हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं सिग्नल एंड सिस्टम का Fourier Series और LTI system का कॉम्बिनेशन का ये क्वेश्चन। क्लियर है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये। क्या दिया गया इसमें? एक एक्स टी हमारा सिग्नल है two cos two pi by three t minus cos pi t is an input to an L T I system. ठीक है, सी के क्या डिनोट कर रहा है? Kth coefficient in the in the exponential Fourier series of output signal. तो हमें C three equals to निकालना है। तो क्या कहना जा रहा है कि अगर xt है, xt हमारा कोई सिग्नल है, xt का अगर अपन Fourier Series कोफिशिएंट निकालें, Fourier Series के फॉर्म में लिखें तो इसको क्या लिख सकते हैं? समेशन सी के ई की power j k omega naught t. Clear है? और अगर एक्सपोनेंशियल में लिखेंगे तो a naught plus summation a n cos n omega naught t plus b n sine n omega naught t. Clear है? एन बराबर वन से इंफिनिटी और यहां पर k बराबर माइनस इंफिनिटी से इंफिनिटी। क्लियर है? तो xt किसी भी पीरियोडिक सिग्नल को अपन Fourier Series एक्सपेंशन की हेल्प से या इधर ये लिख सकते हैं और ये ये अपना क्या कहलाता है? Trigonometric Fourier series, sorry trigonometric नहीं, एक्सपोनेंशियल, ट्रिग्नोमेट्रिक ये है एक्सपोनेंशियल Fourier Series एक्सपेंशन, और ये मेरा क्या होता है? Trigonometric Fourier series expansion. Clear है? A naught plus summation a n cos. अब यहां पर क्या दिया गया कि xt है, इसको मैंने एक LTI system से पास किया तो आउटपुट मेरा क्या आ रहा है? Y T। ये मेरा क्या है? H T है, और H T का fourier transform क्या है? H omega. हमने माना ये xt है, xt हमारा पीरियोडिक सिग्नल है, तो इसका अपन Fourier Series एक्सपेंशन लिख सकते हैं। तो इसका Fourier Series एक्सपेंशन क्या होगा? समेशन k बराबर सी के डैश मान लिया मैंने इसको, e की power j k omega naught t. ठीक है, तो आउटपुट मिलेगा कुछ यहां पर। अब आप लोगों को मैंने बताया था पिछले वीडियो में कि LTI system में जो इनपुट की फ्रीक्वेंसी होगी वही क्या होगी? आउटपुट की। सिर्फ और सिर्फ क्या चेंज होता है? मैग्नीट्यूड और फेज। तो यहां अगर xt periodic है तो yt भी उसी फ्रीक्वेंसी से आएगा। तो yt का यदि अपन Fourier Series को एक्सपेंशन लिखें तो कितना आएगा? Summation C k e to the power j k omega naught t. क्या चेंज हो जाएगा यहां पर अपना? सी के की वैल्यू यहां पर अपनी क्या हो जाएगी? चेंज हो जाएगी। और ये k की वैल्यू कहां से कहां तक? माइनस इंफिनिटी से इन्फिनिटी तक। तो हमें क्या निकालना है यहां पर, सी के। देखो सिर्फ क्या चेंज होगा, कोफिशिएंट। यहां सी के डैश है और यहां पर कितना है, सी के है। तो सी के की वैल्यू अपनी कितनी आएगी, सी के की वैल्यू आएगी अपनी, याद रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज बताने जा रहा हूं, सी के की वैल्यू आएगी C K dash into H of N omega naught. C K H of N नहीं, यहां पर के है तो यहां पर क्या लिख लो, H of K omega naught. तो सी के की वैल्यू होती है C K dash into H of K omega naught. Suppose आपको सी थ्री निकालना है, के बराबर थ्री, तो सी थ्री कितना आ जाएगा, C three dash into H of three omega naught. Clear है? यही अपन को सी थ्री निकालना है इसका। तो हमें सबसे पहले क्या चाहिए होगा, सी थ्री डैश और एच टी का एच ओमेगा, तभी अपन ओमेगा की जगह क्या पुट कर पाएंगे, थ्री ओमेगा not. तो एच एस तो अपन को क्वेश्चन में डायरेक्टली मेंशन्ड है, अपन को सिर्फ क्या निकालना है, सी थ्री डैश। तो देखो अपन को एक्स टी क्या दिया गया, एक्स टी अपन को दिया गया two cos two pi by three t minus cos pi t. ये हमारा किस फॉर्म में Fourier Series एक्सपेंशन दिया गया, किस फॉर्म में, ट्रिग्नोमेट्रिक Fourier Series के फॉर्म में अपन को ये एक्सपेंशन दिया गया। अब यहां पर फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी, कौन सी फ्रीक्वेंसी, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी क्या होती है, ओमेगा नॉट। ओमेगा नॉट की वैल्यू क्या होगी, यहां पर अपनी दो फ्रीक्वेंसी प्रेजेंट है, टू पाई बाई थ्री और पाई। तो यहां पर आप लोगों को दिख रहा होगा ये कॉज और साइन टर्म्स आते हैं, किसका इंटीजर मल्टीपल आते हैं, ओमेगा नॉट का, omega naught two omega naught three omega naught four omega naught. तो इन दोनों से अपन को क्या पता चल रहा है, ये दोनों किसके इंटीजर मल्टीपल है, किसके, अगर अपन इन दोनों का एच सी एफ ले लें टू पाई बाई थ्री और पाई का, तो कितना आ जाएगा यहां से value, two pi by three और पाई का हमारा एच सी एफ की वैल्यू कितनी आ जाएगी, किसका इंटीजर मल्टीपल आ जाएंगे ये, पाई बाई थ्री का। तो ओमेगा नॉट की वैल्यू अपनी कितनी आ गई, पाई बाई थ्री। तो अपन इसको क्या लिख सकते हैं, एक्स टी बराबर two cos two omega naught t minus cos pi by three में यदि अपन थ्री का मल्टीप्लाई करा देंगे तो कितना आ जाएगा, पाई, तो ये कितना आ जाएगा, कॉस थ्री ओमेगा नॉट। तो यहां से अपना यहां से अपना cos three omega naught t का कोफिशिएंट कितना आ गया, माइनस वन। आगे सॉल्व करते हैं इसको। तो एक्स टी हमारा क्या था, two cos two omega naught t minus cos three omega naught t, ठीक है। इसको लिख सकते हैं टू ई की power j cos cos x क्या लिख सकते हैं, ई की power j x plus e की power minus j x by two minus e की power j three omega naught t plus e की power minus j three omega naught t by two. Clear है? तो ये कितना आ गया, टू से टू कैंसिल आ जाएगा, ई की power j two omega naught t plus e की power minus j two omega naught t minus one by two e की power j three omega naught t minus one by two e to the power minus j three omega naught t. तो इसको अपन डायरेक्टली कंपेयर कर देंगे किससे, एक्स टी बराबर summation C n e to the power j n omega naught t से। यहां पर के पुट कर देते हैं, तो अगर हम के बराबर थ्री पुट करेंगे तो यहां से सी के डैश की वैल्यू हमारी कितनी आ जाएगी, अगर हम यहां पर के बराबर थ्री पुट करते हैं तो सी के डैश की वैल्यू कितनी आ जाएगी, माइनस वन बाई टू। तो सी के डैश हमारा कितना आ गया, minus one by two. Clear है? अब सी के नहीं, C three dash, C three dash हमारा कितना आ गया, माइनस वन बाई टू। हमें निकालना क्या है, सी थ्री की वैल्यू निकालनी है। तो सी थ्री कितना बताया था मैंने, h of three omega naught into C of three dash. अब h of three omega naught कैसे निकालोगे, h of three omega naught अपन को निकालेंगे, अपन को क्लियरली वहां से दिख रहा है एच एस कितना दिया गया, ई की पावर एस प्लस ई की पावर माइनस एस। तो एच ओमेगा कितना हो जाएगा, ई की power j omega plus e की पावर माइनस जे ओमेगा। अब अपन क्या पुट कर देंगे, three omega naught, h of three omega naught, तो कितना आ जाएगा, ई की power j three omega naught plus e की power minus j three omega naught. और ओमेगा नॉट की वैल्यू मेरी कितनी है, ओमेगा नॉट की वैल्यू मेरी कितनी है, पाई बाई थ्री। तो यहां पर ओमेगा नॉट की वैल्यू अपन पुट कर देते हैं, तो h of three omega naught की वैल्यू कितनी आ गई, ई की power j three pi by three plus e की power minus j three pi by three, three से थ्री, थ्री से थ्री कैंसिल आउट, तो कितना आ गया, ई की power j pi plus e to the power minus j pi. इसमें मैं टू से डिवाइड कर देता हूं और टू से मल्टीप्लाई, तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, टू इंटू कॉस पाई, और कॉस पाई कितना होता है, माइनस वन, तो इसकी वैल्यू कितनी आ गई, माइनस टू। क्लियर है? अब अपन यहां पर डायरेक्टली क्या कर सकते हैं, पुट कर सकते हैं। सी थ्री की वैल्यू कितनी आ जाएगी, h of three omega naught into C three dash. तो h of three omega naught की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस टू, और सी थ्री डैश कितना है, माइनस वन बाई टू, तो डायरेक्टली अपना आंसर आ जाएगा। सी थ्री की वैल्यू कितनी आ गई, h of three omega naught into C three dash, तो ये कितना h of three omega naught minus two into minus C three dash की वैल्यू कितनी थी, minus one by two, two two cancel out, कितनी वैल्यू आ गई सी थ्री की, वन आ गई।
Okay, आगे अपना आंसर। तो इसमें बस अपना एक नया कंसेप्ट था कि अगर किसी भी पीरियोडिक सिग्नल को अगर अपन L T I system से पास करते हैं तो जो आउटपुट आएगा, आउटपुट को भी अपन, आउटपुट भी पीरियोडिक होगा, उसको भी अपन Fourier Series एक्सपेंशन से निकाल सकते हैं। तो जो इनपुट के Fourier Series कोफिशिएंट होंगे और जो आउटपुट के Fourier Series कोफिशिएंट होंगे, उन दोनों में क्या रिलेशन होता है। तो सी एन डैश की वैल्यू कितनी होती है, C N into H of n omega naught. वहां से ही अपना क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। Thank you.